Hello everyone, I am Hakim Sakina. Welcome back to Wings Ek Udaan. जैसे कि आप जानते हैं हम क्या पढ़ रहे हैं, हम अगस्त का जो है वो करंट अफेयर पार्ट जो है वो पढ़ रहे हैं। तो ये उसी की जो है कंटिन्यूएशन सीरीज है करंट अफेयर्स की अगस्त मंथ की, जिसमें हम क्या पढ़ेंगे, अवार्ड्स पढ़ेंगे, उसके बाद जो है हम स्पोर्ट्स का कुछ करंट अफेयर पार्ट पढ़ेंगे, और जो है हम इसमें क्या पढ़ेंगे उसके बाद जैसे नेशनल न्यूज़ जो भी आई है अगस्त का अपडेट, एंड उसके बाद जो है हम पढ़ेंगे थीम्स जो है डेज एंड उनके थीम्स आज जो है हम कंप्लीट करने जा रहे हैं। तो आज जो है अब हमारा पहला क्या है, अवार्ड हम आज पढ़ते हैं अगस्त का अपडेट। ओके, चलिए अब क्या है, नेशनल यूथ अवार्ड 2021। तो जो ये नेशनल यूथ अवार्ड 2021 है, ये जो नेशनल यूथ अवार्ड है ये कितने 22 नेशनल यूथ अवार्ड्स दिए जाते हैं टोटल में। अब अगस्त का अपडेट क्या था, वो ये था कि Mohammad Azam from Karimnagar district of Telangana has been awarded this award. किन्होंने दे, कौन देता पहले, कि किन्होंने तेलंगाना से जीता, Mohammad Azam from Karimnagar district of Telangana ने ये नेशनल यूथ अवार्ड जो है वो जीता। ये अगस्त का अपडेट है। देता कौन है ये, by union youth affairs and sports minister. कौन है वो इस टाइम के प्रेजेंट डे के, अनुराग सिंह ठाकुर। ओके, अब जो ये मोहम्मद आजम है इनको किस लिए मिला, क्योंकि इन्होंने बहुत ज्यादा जो है ना अवेयरनेस कैंपेन चलाए, जैसे किसके लिए चलाए, like blood donation, organ donation and much more. और जो ये नेशनल यूथ अवार्ड जो है ये किस दिन दिया जाता है, ऑन इंटरनेशनल यूथ डे। कब होता है हमारा इंटरनेशनल यूथ डे, ट्वेल्थ अगस्त। ठीक, चलिए अब देखिए इसमें क्या बेसिकली नेशनल यूथ अवार्ड जो है इसमें क्या दिया जाता है, आपका मेडल दिया जाता है, सर्टिफिकेट दिया जाता है, और एक इंडिविजुअल को वन लाख रुपी दी जा, दिया जाता है। और अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन हो ना तो उसको, उस ऑर्गेनाइजेशन को थ्री लाख जो है वो दिया जाता है इसमें। ठीक है, आप ये याद रखेंगे नेशनल यूथ अवार्ड 2021 अगस्त का अपडेट किसको दिया गया, मोहम्मद आजम। ओके, अब चलते हैं आगे। हमारा जो नेक्स्ट करंट अफेयर है that is Lokmanya Lokmanya Tilak national award 2021। चलिए पढ़ते हैं इसको क्या है। इस बार का जो ये है ये किनको दिया गया? Given to doctor Cyrus Poonawalla. ये क्या है? ये जो सीरम इंस्टीट्यूट है ना, जो हमारा क्या है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, उसके चेयरमैन रहे है इस टाइम पे, तो इनको ये दिया गया। किनको? डॉक्टर साइरस पूनावाला को। इनको इसलिए दिया, क्यों दिया गया? क्योंकि जो अभी कोविड था उसके लिए जो है वैक्सीन बनाई गई, कौन सी? कोविशील्ड, तो उन इनको इसीलिए दिया। Got this award for manufacturing of Covishield vaccine के लिए। ओके, ये चीज हो गई। और फर्स्ट टाइम ये लोकमान्य तिलक अवार्ड जो है ये कब दिया गया? 1983 में। और कब दिया जाता है? हमेशा फर्स्ट ऑफ अगस्त को दिया जाता है। ओके, ये हो गया आपका। अब हम चलते हैं इंपॉर्टेंट डेज एंड थीम्स की ओर। ओके, अब आ गया हमारा इंपॉर्टेंट डेज एंड थीम्स। पहला आपने याद रखना है सिक्स अगस्त। सिक्स अगस्त को क्या माना जाता है? हिरोशिमा डे, क्योंकि आपको पता है यूएस ने ड्रॉप किया था फर्स्ट न्यूक्लियर बॉम्ब जापान में, किस सिटी पे उनकी, दैट इज हिरोशिमा। कब? 1945 में। अब आपसे पूछा जाएगा कि उस टाइम का जो बॉम्ब कोड जो था वो क्या था? That was little boy. Okay, एक मिनट, ये नाइन्थ आप छोड़िए एक मिनट, हम डायरेक्टली पहुंच जाते हैं अब, क्योंकि यूएस ने ड्रॉप किया था सेकंड बॉम्ब कहाँ पे? नाइन अगस्त, दो दिन के बाद ही, यानी सेवन एट और नाइन, यानी उसके फिर दो दिन के बाद नागासाकी डे माना जाता है। देखिए इसमें क्या, US dropped second nuclear bomb in Japan at Nagasaki in 1945। Bomb code क्या था? फैटमैन। अब देखिए अब क्या हो जाता है, मैंने आपको पहले भी कहा स्ट्रेस होता है एग्जाम का, आप इसको कैसे याद रखेंगे? सिक्स अगस्त क्या है? हिरोशिमा डे, यानी सिक्स छोटा है ना, तो हिरोशिमा, नाइन अगस्त नागासाकी, कैसे याद रखेंगे? सिक्स एज कंपेयर टू नाइन जो है छोटा है, तो H A B C D E F G H पहले आ जाता है, दैट मीन्स छोटा अल्फाबेट उस हिसाब से, एंड नागासाकी उसके बाद आ जाता, तो नाइन अगस्त को रिलेट करेंगे उस हिसाब से, सिक्स अगस्त को रिलेट करेंगे आप उस हिसाब से। अब बॉम्ब कोड कैसे आप याद रखेंगे? बॉम्ब कोड आप ऐसे याद रखेंगे, देखिए सिक्स क्या है? लिटिल, बॉम्ब कोड सिक्स अगस्त में लिटिल था, और बॉम्ब कोड क्या था इसमें? फैटमैन। ओके, ये हो गया। अब आ जाता है हमारा नाइन्थ अगस्त को जो है वो फिर से इसे क्या माना जाता है? International day of world indigenous people. Okay, nine August में आपने दो चीजें याद रखनी है। अच्छा, अब इसका थीम क्या था इस बार का? Leaving no one behind, indigenous people and call for new social contract. Okay, ये हो गए हमारे तीन अभी तक के डेज, और उन आगे देखते हैं क्या आता है।
ओके, अब आता है थर्टी, हाँ ट्वेल्व अगस्त। ट्वेल्व अगस्त को मैंने आपको पहले बोला इंटरनेशनल यूथ डे है, और इंटरनेशनल यूथ डे पे क्या अवार्ड दिया जाता है? नेशनल यूथ अवार्ड दिया जाता है। ये मैंने आपको पहले ही कहा, जो अभी मोहम्मद आजम को जो है अपडेट अगस्त में मिला था। अब देखिए थीम क्या है twelve August international youth day, theme क्या है इसकी? Transforming food system, youth innovation for human and planetary health. अगर याद रहता है तो रख दो, नहीं है तो इसको स्किप कर दो, बस ये याद रखो इंटरनेशनल यूथ डे जो होता है वो ट्वेल्थ ऑफ अगस्त को होता है। Okay, come to the next. अब आता है थर्टींथ अगस्त को जो है world organ donation day. Okay, कुछ चीजें जो है वो आपको माइंड में बार बार जब आप रिपीट उन चीजों को करेंगे वो ऑटोमेटिकली आपके ब्रेन में आ जाएंगी, तो वो आपको याद रहेंगी। फिर नाइनटीन्थ अगस्त को क्या माना जाता है? वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे। क्योंकि इनकी थीम्स जो थी वो बहुत ज़्यादा जो है वो लंबी थी, तो वो इतना पूछा नहीं जा सकता। हाँ, एक तो ये जो इंडिजीनियस पीपल का पूछा जा सकता उसकी थीम, एंड इसकी भी इंटरनेशनल यूथ डे की भी पूछी जा सकती है। अब आगे चलते हैं। ओके, फिफ्टींथ ऑफ अगस्त आप सब जानते हैं कि इंडियन इंडिपेंडेंस डे होता है, तो इस बार जो थीम थी that was आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर भारत और सेल्फ रेजिलिएंट। ओके, आत्मनिर्भर भारत और सेल्फ रेजिलिएंट इस बार की थीम थी फिफ्टींथ ऑफ अगस्त की। अब हम चलते हैं ट्वेंटी नाइन अगस्त, ये तो सबको पता होगा, जो स्पोर्ट्स ज्यादा देखते हैं उनको तो पता होगा। ट्वेंटी नाइन अगस्त को क्या हम मानते हैं? नेशनल स्पोर्ट्स डे, या उसको क्या कहते हैं? राष्ट्रीय खेल दिवस। ओके, ये किस लिए हम मनाते हैं? For the birth remark of hockey player Dhyan Chand. इसके जो है बर्थ एनिवर्सरी पे हम ये सेलिब्रेट करते हैं ट्वेंटी नाइन अगस्त। ओके, आगे चलते हैं जी। ओके, स्पोर्ट्स न्यूज, ठीक है, अब स्पोर्ट्स न्यूज पे हम आ जाते हैं। राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जो है उसको रीनेम कर दिया, उसका नाम जो है वो चेंज किया गया। तो क्या है, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जो है वो रीनेम्ड हो गया। हम देखते हैं किससे पहले रीनेम्ड हो गया, renamed as major Dhyan Chand Khel Ratna award. कौन है ये?
हॉकी प्लेयर थे, तो इसके ना इनके नाम से जो है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड को रीनेम कर दिया। ये अगस्त अपडेट है। और राजीव गांधी, पहले इसका थोड़ा सा हम, क्योंकि ये हम सितंबर में पढ़ेंगे, लग, हाँ सितंबर या अक्टूबर में हमारे ये जो है ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, उसमें हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे कि किसने क्या जीता। बट अभी की न्यूज़ जो अगस्त का है वो यही है कि रीनेम कर दिया गया राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड को। और क्या बात है, it is the India's highest sports honour award, India's का हाईएस्ट स्पोर्ट्स ऑनर अवार्ड है। और आप इसमें ये याद रखेंगे कि ये उस एथलीट को दिया जाता है जिसका रिमार्केबल कंट्रीब्यूशन हो ना फ्रॉम द लास्ट फोर इयर्स में इंटरनेशनल इवेंट्स में, उसको ये दिया जाता है। ठीक है, अब हम इसका बैकग्राउंड थोड़ा सा पढ़ते हैं। आपसे पूछा जाएगा first person who got this award, तो वो कौन है? Grand chess master Viswanathan Anand. ये बैकग्राउंड है इसका थोड़ा, तो मैंने सोचा चलो इसको टच कर ही देते हैं क्योंकि पूछा जा सकता है। पहला बताइए जिन्होंने ये अवार्ड जो है वो जीता। ओके, फिर आपसे पूछा जा सकता है, ये तो चेस मास्टर पहले थे, ग्रैंड चेस मास्टर जिनको पहले मिला, बट आपसे पूछा जा सकता है सिक्सटी नाइन्थ चेस ग्रैंड मास्टर कौन थे? वो कौन थे? हर्षित राजा पोन्ना के। ओके, अभी जो है सेवेंटियथ चेस ग्रैंड मास्टर जो बने हैं या लेटेस्ट जो अभी चेस ग्रैंड मास्टर है वो कौन है? राजा आर राजा, ये होंगे आर राजा ऋत्विक। ओके, ये कौन से है? सेवेंटियथ चेस ग्रैंड मास्टर या इसको लेटेस्ट हम बोलेंगे चेस ग्रैंड मास्टर। ठीक, ये हो गया पहले इसके रिलेटेड फर्स्ट कौन है जिनको ये अवार्ड मिला, फिर हमने ग्रैंड मास्टर्स पढ़े, अभी कौन है। ये मैंने इसीलिए इसमें रिलेट कर दिया क्योंकि फिर कुछ चीजें जो है वो स्किप होती है, फिर मेरे माइंड से भी निकल जाएगी, तभी प्लीज आप इनको अभी यहीं पे नोट कीजिए। ठीक है, अब इसी में जो है हमारे ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड जो है इसमें आपसे पूछा जाएगा कि यंगेस्ट पर्सन कौन थे जिनको ये अवार्ड दिया गया है। ठीक, एक सेकेंड, हाँ जी चलिए आगे। अब क्या पूछा जा रहा है, youngest person who got this award, वो कौन है, कौन सा अवार्ड? यही राजीव गांधी, उसको अभी नाम चेंज हो गया। ठीक है, वो कौन है? अभिनव बिंद्रा। ठीक है, अभिनव बिंद्रा, ये कौन, ये यंगेस्ट पर्सन है जिसको ये पहले दिया गया। ये किसके? शूटिंग के। देखिए इसमें इनिशियली जो कैश प्राइस होता था वो 7.5 लैक्स होता था, अभी जो कैश प्राइस है वो 25 लैक्स है। ठीक, अब इसका थोड़ा सा हम बैकग्राउंड पढ़ेंगे, ये अवार्ड कब क्या बना। ये इंस्टीट्यूट हुआ है 1991 टू 1992 में। ये अवार्ड मैंने आपको पहले का एनुअली दिया जाता है, कौन देता है? Minister of youth affairs and sports, वो आपको पता है अनुराग ठाकुर इस टाइम के। और नेशनल स्पोर्ट्स डे कब होता है? 29 August क्यों? क्योंकि ये क्या है, to mark the birth anniversary of hockey player Dhyan Chand, तभी इसका नाम भी जो है वो रीनेम किया गया। अब given to those sports person who had outstanding, who has outstanding performance in international events from last 4 years में जिनकी अच्छी परफॉर्मेंस है उनको ये दिया जाता है। और जो इसका जो अब पढ़ना है हमने वो अक्टूबर, सितंबर और अक्टूबर में शायद ये हुए थे, तो वो हम उस टाइम पे पढ़ेंगे कि किसको क्या मिला और किसने क्या जीता। ठीक, अब हमारा आता है, ये होना चाहिए टोक्यो ओलंपिक, ओके ओके कोई इशू नहीं। चलिए अब है ओलंपिक गेम्स 2020। ओलंपिक गेम्स 2020 जो है कोविड रिलेटेड इशू से नहीं हुए थे, फिर 21 में करवाए, अगस्त, स्टार्टिंग अगस्त में ही करवाए, तो उसका अपडेट है। ठीक है, अब क्या है ये कहाँ पे टोक्यो जो ओलंपिक गेम्स 2020 ये टोक्यो में, फिर 2021 में भी टोक्यो में कराई। कब हुए? Held on 8 August 2021 in Tokyo Japan. अब इसमें हमें क्या पूछा जा सकता है कि ओलंपिक गेम्स जो है टोक्यो में जो हुई, इंडिया ने कितने जो है मेडल्स जो है वो वॉन किए, दैट इज 7। ठीक, ये क्वेश्चन कभी क्या होता है, कभी आपसे इजी क्वेश्चन पूछा जाता है, कभी उसके अंदर से पूछा जाता है कि भाई किसने क्या, कहाँ से है वो प्लेयर, ऐसे एथलीट कहाँ से है, ये पूछा। अब देखिए 7 मेडल्स है, 1 gold, 2 silver, 4 bronze, 4 5 6 and 7 हो गया। अब हम पहले गोल्ड के रिलेटेड पढ़ते हैं। देखिए गोल्ड किन्होंने जीता? नीरज चोपड़ा। ठीक, किसमें? जेवेलियन थ्रोवर है, उन्होंने जीता गोल्ड। अब यहीं पे मैंने इसको रिलेट कर दिया, इनको आरबीआई ने अपॉइंट किया नीरज चोपड़ा को for banking fraud awareness campaign. Okay, campaign के लिए उसको इनको आरबीआई ने अपॉइंट किया। अब क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि नीरज चोपड़ा जो एथलीट है, जेवेलियन थ्रोवर है, तो आप बताइए वो कहाँ से है? तो वो कहाँ से है? हरियाणा, पानीपत हरियाणा से। ओके, देखो कभी JKSSB मैंने कहा वही चीज कि कुछ भी पूछ सकता है, तो हमें हर एक चीज जो है टू सम एक्सटेंट पता ही होना चाहिए। नीरज चोपड़ा कहाँ के? पानीपत हरियाणा। ओके, अब देखिए इसमें India won gold last time in 2020, sorry 2012 में इंडिया ने वन गोल्ड किया। अब जाके जो है 2021 में अब नीरज चोपड़ा जो है उन्होंने गोल्ड मेडल लिया। ओके, चलते हैं अब आगे। 2 सिल्वर, 2 सिल्वर किन्होंने? रवि कुमार दैया, किसमें? रेसलिंग में, कितने में? 57 केजी।
ओके, ये कहाँ से है? ये है सोनीपत, हरियाणा से। ओके, फिर आता है सेकंड सिल्वर किन्होंने लिया? मीराबाई चानू, ये मणिपुर से है, ठीक। मारिया बाई छानू मणिपुर से, वेट लिफ्टिंग 49 केजी, इनमें कैटेगरीज होती है। अब आगे चलते हैं इसमें, ये जो मीराबाई चानू है ये एक ब्रांड एम्बेसडर है Amway India, she is grand ambassador of Amway India. Okay, ठीक है। नीरज चोपड़ा का भी आपने देखा कि उनको आरबीआई ने अपॉइंट किया, नीरज चोपड़ा को बैंकिंग फ्रॉड अवेयरनेस कम इनको किया, she is a brand ambassador of Amway India, ठीक। उसके बाद है हमारे फोर ब्रोंज। अब फोर ब्रोंज में सबसे पहले जो है पीवी सिंधु। पीवी सिंधु जो है कहां से है? हैदराबाद से। देखिए ये फर्स्ट इंडियन फीमेल बनी, फर्स्ट इंडियन, देखो यहाँ से क्वेश्चन जो फर्स्ट फर्स्ट होगा ना वहां से क्वेश्चंस अराइज होते ही होते और JKSSB डाल सकते हैं, ठीक है। First Indian female to win two silver medals, ठीक है। She defeated China's, ये एच ई वाला है, ओके, ही बिंग जियाओ, इन्होंने इनको डिफीट करके इस बार का जो है मेडल जीता ब्रोंज में। बट ऐसे ये बने हैं टू सिल्वर मेडल्स, ये फर्स्ट वो है वुमेन, ओके, इंडिया वाली में। फिर सेकंड जो है bronze medal that is Lovlina Borgohain, तो ये असम से है, तो इन्होंने भी जीता किसमें? वेल्टर वेट बॉक्सिंग। एक होता है ना कि जो इससे ऊपर एक फिर होता है वेल्टर, फिर मिडल होता है, तो इन्होंने वेल्टर वेट बॉक्सिंग में। फिर इंडिया हॉकी टीम ने थर्ड मेडल ब्रॉन्ज में, इंडिया हॉकी टीम, इसमें क्या इंपॉर्टेंट है, ये क्यों पूछा जा सकता है? क्योंकि इन्होंने created history to win in Olympics after 40 years, 40 साल की हिस्ट्री में, मतलब उसके बाद जो है इन्होंने आज 40 इयर्स के बाद जो है ये क्रिएट हिस्ट्री की कि इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता, ओके। फिर आते हैं हमारे बजरंग पुनिया, ये भी कहाँ के हैं? हरियाणा के। इन्होंने रेसलिंग कितनी 65 केजी में जो है वो ब्रॉन्ज मेडल जो है वो जीता। आगे चलते हैं, आप अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं कि किस में क्या है आप प्लीज ले सकते हैं।
ओके, आगे चलते हैं हम। देखिए बैकग्राउंड क्या है इस ओलंपिक गेम्स का, वो हम देखते हैं। देखिए स्टार्टेड कब हुआ है ये? सिक्स अप्रैल 1896 में। फर्स्ट टाइम कहाँ हुआ? ग्रीस में हुआ। इंडिया पार्टिसिपेटेड 1900 में। देखो इंडिया ने पार्टिसिपेट 1900 में किया और उस टाइम पे लोन एथलीट जो थे दैट वाज नॉर्मन चर्ड, उन्होंने दो मेडल्स दोनों सिल्वर उन्होंने जीत लिए। ओके, फिर नेक्स्ट ओलंपिक्स जो अब है ना, अभी तो कहाँ पे हुए थे? टोक्यो में। अभी जो नेक्स्ट ओलंपिक्स है वो आपसे पूछा जाएगा नेक्स्ट ओलंपिक्स कहाँ होने हैं, तो नेक्स्ट ओलंपिक्स 2024 में होने हैं फ्रांस पेरिस। ठीक, देखिए ओपनिंग सेरेमनी का थीम क्या था टोक्यो ओलंपिक्स में इस बार? यूनाइटेड बाय इमोशंस। और क्लोजिंग सेरेमनी का थीम क्या था? देखो थीम जो है या कुछ जो फैक्चुअल होता है वो कभी कभार आ ही जाता है, कभी कभार क्या आता ही है पेपर में, तो that is world we share. और लाइट्स कैलिड्रॉन क्या होता है? लाइट्स कैलिड्रॉन जो वो मशाल नहीं जलाते हैं वो उस तरीके से, वो किसने किया था? वो नो, अ, नोमी ओसाका, नाओमी ओसाका। ये कहाँ की है? जापान, जापान की है, टेनिस प्लेयर है, उन्होंने ये लाइट कॉलिड्रॉन किया था। अब आपसे पूछा जाएगा कि टोक्यो ओलंपिक्स में सबसे जो है गोल्ड जो है वो किन्होंने लिया? दैट इज यूएसए। ये 613 आपको जरूरत नहीं है याद रखने का, ऐसे आप याद रख सकते हैं। यूएसए जो है वो पहले नंबर पे, जापान उसके बाद और चाइना, ठीक है। और इंडिया ने कितने? 7 मेडल्स। और आप नीचे मुझे कमेंट करके देखेंगे कि इंडिया का रैंक जो है वो कितना है इस बार का टोक्यो ओलंपिक्स में। आगे चलते हैं हम। Okay, Paralympics game sixteenth summer, sixteenth थी। पैरालंपिक्स वो होती है जहां जो कौन खेलते हैं? डिसेबल्ड। ओके, इंडिया का कहा, सॉरी हेल्ड इन कहा? टोक्यो में इस बार हुई sixteenth but summer. Okay, Paralympics game. India 119 medals. India ने कितने उसमें ओलंपिक्स में कितने थे? 7। और पैरालंपिक्स में कितने हैं? 19 मेडल्स। अब हम देखते हैं 5 क्या है? गोल्ड। 5 गोल्ड है। पहले सुमित अंतिल जिन्होंने 1 क्या किया जेवलियन थ्रो में। ओके, फिर दूसरा जो है अवानी लेखरा, कहाँ से है ये? राजस्थान से, शूटिंग में इन्होंने जीता। अब इसका क्या, मैंने कहा फर्स्ट इंपॉर्टेंट होता है, तो she become first Indian women to win a gold medal, not only a gold medal she become first, but क्या, and become multiple medalist in para Olympics.
यानी ये पहली इंडियन वुमेन है जिसने एक तो गोल्ड भी जीता और मल्टीपल मेडल्स भी जीते पैरा ओलंपिक्स में। उस हिसाब से ये फर्स्ट बनती है। बट अगर हम इन जनरल लेंगे वो कौन सी बनती है, but she is fourth Indian athlete to win after, ये फोर्थ बनती है इस तरीके से आफ्टर मारियप्पा थंगवेलु, मुरलीकांत पेटकर और देवेंद्र जजेड़िया। ओके, अब हम देखते हैं, और आठ इन्होंने सिल्वर देखे, मैंने कहा आपको नाइनटीन मेडल्स इन टोटल में, फाइव जिसमें गोल्ड है, एट सिल्वर्स है एंड सिक्स ब्रोंज है। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं इसमें। सिंहराज अधाना ये शूटर है, इन्होंने क्या किया, ये क्यों इंपॉर्टेंट हमारे लिए है, क्योंकि मैं अब एट सिल्वर सिक्स ब्रोंज इतना तो आप खुद भी देख सकते हैं, बट मेरा है यहाँ पे कि वो मेन मेन पॉइंट्स आपको डिफाइन करने। देखो सिंहराज अधाना जो है शूटर है, who won two medal, two medals उन्होंने जीते, एक सिल्वर एक ब्रॉन्ज। सिल्वर जो है उन्होंने किस में जीता, मिक्स्ड फिफ्टी एम पिस्टल में and bronze in thirty metre air rifle में। ओके, ये चीज हो गई। ये पैरा ओलंपिक्स के ऐसे हैं जिन्होंने दो मेडल्स जीते, एक सिल्वर एक ब्रॉन्ज। ओके, ये भी आप याद रख सकते हैं। फिर आ जाते हैं हमारे, ये भी इंपॉर्टेंट बनता है ये चीज, हरविंदर सिंह। क्यों हरविंदर सिंह? क्योंकि फर्स्ट इंडियन, वही चीज, Harvinder Singh become first Indian to win bronze medal, first Indian to win bronze medal किसमें? आर्चरी में। ठीक, अब नेक्स्ट आते हैं हमारे विनोद कुमार, ये भी इंपॉर्टेंट है। विनोद कुमार जो है, देखिए क्योंकि मैंने आपको पहले कहा पैरा ओलंपिक गेम ऐसी होती है जिसमें डिसेबल्ड होते हैं, पहले उनकी क्लास असेसमेंट लगती है, उनके कुछ पैरामीटर्स है जिनके बिहाफ पे उनको क्या है डिसेबल्ड करार किया जाता है और वो ये गेम खेल सकते हैं। तो ये विनोद कुमार जो है ना, lost his throw F fifty two category में ये थे, उन्होंने लॉस्ट किया क्या, ब्रोंज मेडल जीतने के बाद। कब? After found ineligible in the disability class assessment, वो इन एलिजिबल पाए गए कि उनके कुछ पैरामीटर्स होंगे वो फुलफिल नहीं हो रहे होंगे उस क्राइटेरिया के साथ जो क्राइटेरिया उन्होंने रखा होगा, तो उसकी वजह से जो है उनको क्या किया गया, ये, अ, उन्होंने लॉस्ट किया ये ब्रॉन्ज मेडल। ये विनोद कुमार है, क्योंकि ये आ सकता है क्योंकि थोड़ा हटके है क्वेश्चन, क्योंकि ऐसे तो सबको जीत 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 जिन्होंने जीता उनका नाम, बट जिसने लॉस्ट फिर किया जीतने के बाद, क्योंकि ये प्रॉब्लम अराइज हो गई, तो ये भी जो है यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू आपका बन सकता है।
आगे चलते हैं, स्पोर्ट्स के रिलेटेड ही आएगा। हाँ, T twenty world cup, T twenty world cup 2021 कहाँ हो गए, कहाँ हुए? यूएई में हुए, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में, ठीक। उसमें क्या हुआ, ऑस्ट्रेलिया जो है उन्होंने वन किया मैच भाई शायद एट रन से, ठीक है ना, कि एट विकेट से, याद नहीं है मुझे, प्लीज आप ये कंफर्म कर देना। Australia won the match and defeat किसको दिया, न्यूजीलैंड को, ठीक। आपसे पूछा जा सकता है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो है वो किसने जीता, ऑस्ट्रेलिया, एंड कितना डिफीट है न्यूजीलैंड। अब जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है इसमें आप ये याद रखेंगे, देखिए नीदरलैंड के जो पेसर है, पेसर क्या होता है, who bowls the ball fast है ना, जो फास्ट बॉलर होते हैं वो कौन है, Federico Overdijk becomes the first pacer ever to take seven wickets in T twenty match. ये हमारा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये प्लीज आप नोट कीजिए। ये अगर नहीं आपसे पूछा जाएगा कहाँ हेल्ड हुआ या ये ये जरूर पूछे जाएगा। टी ट्वेंटी मैच में पहला एक ऐसा फास्ट बॉलर यानी पेसर बताइए जिसने सेवन विकेट्स ले ली टी ट्वेंटी मैच में, ठीक है, फेडरिक ओवरदिज कहाँ से है, नीदरलैंड से। आगे चलते हैं, अब है international army game. International army games जो है, आर्मी है तो आप समझ जाएँगे कि ये कंटीजेंट्स ऑफ आर्मी के बीच में है। अच्छा, अब देखिए इंटरनेशनल आर्मी गेम्स को क्या कहते हैं, वॉर ओलंपिक्स भी, वॉर ओलंपिक्स गेम्स कहाँ पे होने जा, कहाँ पे हुए हैं, रशिया में, क्योंकि 2021 का है, कहाँ पे हुए, रशिया में। एडिशन कौन सा था, seventh, and 101 contingents of armies of different nations के है। तो इसका बेसिक मोटिव क्या है, to aim military cooperation between country to country जो है इसका एम है। आपसे पूछा जा सकता है इसका एडिशन क्या है और कहाँ पे हुआ, ठीक। आगे चलते हैं हम, ओके। अब हमारी नेशनल न्यूज़ कुछ इंपॉर्टेंट है वो हम पढ़ते हैं। नेशनल न्यूज में सबसे पहला जो है तपस। तपस क्या है, ये basically online e study portal है जो हमारे minister of social justice and empowerment है ना, डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, उन्होंने ये जो है तपस को लॉन्च किया है, ऑनलाइन ई स्टडी पोर्टल है, ठीक। पहले कौन से थे ministry of social justice and empowerment के, जो पहले मिनिस्टर रहे हैं वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देंगे। Minister of social justice and empowerment जो है वो पहले कौन रहे, इससे पहले डॉक्टर वरिंदर कुमार से पहले, ठीक। अब ये है कि ये तपस क्या है, it is training for augmentation productivity and service. देखिए ये आपको, इसका मकसद क्या है, इसका मकसद है ये आपको क्या करेगा, ये वाला पोर्टल क्या करेगा, ये आपको मतलब फ्री लेक्चर्स प्रोवाइड करेगा और कुछ मटेरियल प्रोवाइड करेगा ताकि आपको कुछ फील्ड्स में डिफेंस हो जाए। ओके, जैसे किन किन फील्ड्स में, जैसे बच्चे क्या करते हैं, सबस्टेंस एब्यूज। आपको मैंने पिछली जो वीडियो सीरीज में बताया था सबस्टेंस एब्यूज, उसके लिए एक जम्मू एंड कश्मीर के द्वारा जो है वो एक मेंटल हेल्थ हेल्पलाइन नंबर चला था स्कूल, क्योंकि वहाँ पे भी बच्चे जो यूथ जो है वो इंडल्ज थे कहीं ना कहीं सबस्टेंस एब्यूजेस में। वो तो चलो जम्मू एंड कश्मीर की न्यूज़ है, बट ये नेशनल न्यूज़ है। नेशनल न्यूज़ पे कौन सी ये की सबस्टेंस एब्यूजेस के लिए तपस ऑनलाइन ई स्टडी मटीरियल, और ट्रांसजेंडर के वेलफेयर के बारे में आपको प्रोवाइड किए जाएंगे लेक्चर्स। ओके, एल्डरली केयर के लिए आपको किए जाएंगे, एंड बेगरी प्रिवेंशन। आपको सिंपल सा आ सकता है, तपस जो है वो किस मिनिस्ट्री जो है वो उन्होंने लॉन्च किया है, that is ministry of social justice and empowerment. ठीक हो गया, अब चलते हैं हम आगे। ओके, अब जो है आपसे पूछा जाएगा Facebook के रिलेटेड और इंडिया के रिलेटेड क्या पूछा है, आपसे पूछा जाएगा कौन सा पहला सोशल मीडिया जो है, सोशल मीडिया जो है हाँ उन्होंने लॉन्च किया स्मॉल बिजनेस लोन्स इंडिया के लिए, मतलब वो हमें प्रोवाइड करेंगे, स्मॉल बिजनेस लोन्स देंगे। कौन सा सोशल मीडिया, आप क्या बोलेंगे, that is Facebook. और इंडिया जो है किसको देगा, इंडिया को। और इंडिया इस हिसाब से फर्स्ट कंट्री बनती है जो स्मॉल बिजनेस लोन्स किस सोशल मीडिया से लेंगे, that is Facebook. तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बनता है। देखिए यार, आप सोच रहे होंगे कि डायरेक्टली हम एमसीक्यूज पे क्यों नहीं आते हैं। देखो उसका एक रीजन होता है, पहले जब आप पढ़ोगे ना फिर उसके बाद आप शिफ्ट हो जाना एमसीक्यूज पे, क्योंकि हम ऐसा करेंगे जैसे मैंने आपको अगस्त सितंबर टिल जनवरी तक पढ़ा है, फिर हम एक एमसीक्यू सीरीज जो है वो लॉन्च करेंगे। वो एक तो ये होंगे, और जो कुछ टॉपिक्स रहते होंगे ना मेरे, जैसे कुछ छूट जाता है कभी, वो उसमें आपको मैं वो कवर करवा देती हूँ। ठीक है, अब आगे चलते हैं हम। ओके, अब आता है ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम। ठीक है, ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम क्या है?
जो हमारी कंट्री है ना, उसके जहाँ से डिफरेंट डिफरेंट पीपल्स जो होंगे ना, जो डिसेबल्ड होंगे, ये उन वो ग्रुप ऑफ पीपल्स होगा, आप ऐसे याद इसको रखिए। ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम क्या है, ये वो ग्रुप ऑफ पीपल्स होंगे हमारी कंट्री में, वो ग्रुप ऑफ पीपल्स हमारी कंट्री में जो डिसेबल है, ओके, जो डिसेबल है, और उन डिसेबल पीपल क्या करेंगे, वो रीच उनको करवाएँगे सियाचिन ग्लेशियर पे, ठीक है। देखो क्या लिखा जाता ताकि वो क्या करे, क्रिएट एक न्यू वर्ल्ड रिकॉर्ड। देखिए it comprises the team of people with disable from across the country to reach Siachen glacier in order to create a new world record, ठीक, ये आ गया। फिर it is flagged off by the ministry of social justice and empowerment, जिसके पहले रह चुके थे थावर सिंह गहलोत, ओ मैंने बोल ही दिया, चलो कोई इशू नहीं, मैंने आपको बोला था कमेंट सेक्शन में कहना। अभी के जो है that is doctor Virendra Kumar, ठीक है। कब इन्होंने ये फ्लैग्ड ऑफ इस ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम को किया? On seventy fifth independence day at New Delhi doctor Ambedkar institution centre में किया, ठीक। ये हो गया। ऑपरेशन अगस्त में दो चले हैं, first one is operation blue freedom, किसके लिए? डिसेबल्ड लोगों के लिए ये ग्रुप बनाया ताकि वो सियाचिन ग्लेशियर्स, ताकि वो न्यू रिकॉर्ड कर दे। और किन्होंने फ्लैग्ड ऑफ इसको किया, तो वो सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट, क्योंकि देखो JKSSB का भी ट्रेंड जो है थोड़ा सा चेंज हुआ है, वो टिल्ट टुवर्ड्स थोड़ा सा डेप्थ में भी पूछ सकते हैं, तो हम नेशनल न्यूज को छोड़ नहीं सकते, ओके। फिर आ जाता है सेकेंड ऑपरेशन, ऑपरेशन देवी शक्ति। तो ये सिंपल है, it is Indian mission in order to evacuating its citizens from war torn Afghanistan, क्योंकि आपको पता है जब जब से तालिबान ने उसको अफगानिस्तान को जो है तालिबान आए उधर, तो उसके बाद जो है इंडिया ने जो है ऑपरेशन देवी शक्ति ताकि अपने लोगों को वहां से निकालने के लिए, कहां से, अफगानिस्तान से, तो कौन सा चलाया, ऑपरेशन देवी शक्ति। आगे चलते हैं, आ सकता है ना कि कौन सा ऑपरेशन चलाया अफगानिस्तान से लोगों को, that is आप आंसर होगा देवी शक्ति, ओके। अब चलते हैं हम, ओके, बुकम अलर्ट। बुकम अलर्ट दिख रहा है ना, हाँ विजिबल है। बुकम अलर्ट जो है ये क्या है, it is a mobile app for notifying people about earth. भूकंप है तो ऑब्वियस सी बात है ये होगा अर्थक्वेक से। अब ये तो नहीं पूछा जाएगा ना ये मोबाइल ऐप है किस रिलेटेड है, भूकंप से ही आप बोलोगे अर्थक्वेक, बट ये पूछा जाएगा लॉन्च किन्होंने की, किस गवर्नमेंट, that is Uttarakhand, किस स्टेट ने, उत्तराखंड। अब देखो उत्तराखंड आपको पता है ना ये सिस्मिक जोन्स में आते हैं जहाँ क्या फ्रीक्वेंट अर्थक्वेक्स है, तो ये सिस्मिक जोन में पड़ता है, तो Uttarakhand is your right answer होगा, ठीक। अब आ जाता है ई नगर पोर्टल।
ई नगर पोर्टल, ये भी एक मोबाइल ऐप, क्योंकि मोबाइल ऐप से बहुत क्वेश्चंस आ सकते हैं। ओके, अब क्या है e Nagar portal, it is mobile app. किसने की लॉन्च? विजय रूपानी इन गुजरात। आपसे सिंपल पूछा जाएगा कि ई नगर पोर्टल जो है वो किन्होंने लॉन्च की, किस स्टेट ने की, ठीक। इसका क्या है, offering a diverse range of services to the people of state. Gujarat के जो, गुजरात स्टेट के जो पीपल्स हैं उनको डाइवर्स रेंज ऑफ सर्विसेज इससे प्रोवाइड हो जाएंगी। आपका याद बेसिकली रखने वाला है विजय रूपानी एंड गुजरात। आगे चलते हैं हम। Okay, national parks in news. अब कुछ नेशनल पार्क्स दो जो है वो न्यूज में आई थी, दो न्यूज़ आई थी नेशनल पार्क्स के रिलेटेड। देखिए अंडर रामसर कन्वेंशन होगा। देखो हमने रामसर कन्वेंशन जो है ना, ये एक रामसर जो है वो सिटी है ईरान में, हमने कुछ कन्वेंशन, हम भी उसके पार्ट है उस रामसर कन्वेंशन के। वो क्या है बेसिकली जो वेटलैंड्स है ना, हमने उनको प्रिजर्व करना है। जो जो वेटलैंड्स है ना, कोई जैसे इंडिया की कोई वेटलैंड है या कोई सेंचुरी है, उनको हमने प्रिजर्व करना है। फिर हम उनको डालते हैं किसमें, रामसर कन्वेंशन में। आप इसको ऐसे याद रखिए, अभी न्यूज में क्यों थी ये, क्योंकि four Indian wild life sanctuaries जो है ना वो रामसर कन्वेंशन में ऐड हो गई, ठीक है। आपसे ऐसे पूछा जा सकता है, आप बताइए रिसेंटली जो है कितनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो है ऐड हो गई अंडर रामसर कन्वेंशन, तो आप याद रखेंगे फोर। फिर आपसे पूछा जा सकता है कि उस हिसाब से जो four Indian wild life sanctuary जो ऐड हो गई है, तो इंडिया का कितनी आ, मतलब टोटल जो है रामसर कन्वेंशन के अंडर साइट्स है, that is 46 Indian sites जो है अंडर रामसर कन्वेंशन के अंडर है। अब कौन कौन सी अगर याद रखोगे वेल एंड गुड, नहीं रखोगे तो आपको इतना याद होना चाहिए फोर है अभी। कहां से, देखिए Bhindawas wild life sanctuary, Sultanpur national park, ये दोनों हरियाणा से है। थोल लेक एंड वधवाना ये हमारी गुजरात से। अगर ये याद रहती है वेल एंड गुड, नहीं रहती है तो आप यही रखेंगे याद। फोर अभी न्यू ऐड होगी, उससे टोटल नंबर कितना हो गया, 46 Indian sites under Ram Ramsar convention में आई। अब आपसे पूछा जा सकता है फर्स्ट आप बताइए साइट ऑफ इंडिया जो रामसर कन्वेंशन के अंडर है, वो थी पहली साइट कौन सी बनी थी, that is Chilka झील। देखो कहीं से भी आपका क्वेश्चन जो है ना वो आ सकता है, हम तो रिस्क तो नहीं ले सकते हैं ना, और हमने क्या करनी है, हार्ड वर्क के साथ स्मार्ट स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ओके, अब ये दूसरा क्वेश्चन जो है नेशनल पार्क से, काजीरंगा नेशनल पार्क।
काजीरंगा नेशनल पार्क आपको पता है वो कहाँ पे है, असम है, ये भी आ सकता है। अब ये न्यूज में थी तो आ सकता है कहाँ से है काजीरंगा नेशनल पार्क, कहाँ से है। देखिए it becomes India's first national park. अब फर्स्ट है, मैंने कहा फर्स्ट हमेशा आता है। It becomes India's first national park to be equipped with satellite phones. आपसे पूछा जा सकता है कौन सी फर्स्ट, अ, जो इंडिया की नेशनल पार्क है जिधर क्या है सैटेलाइट फोन जहां पे इक्विप हो जाएंगे, that is Kaziranga national park which is in Assam. चलते आगे अब E O S zero three. What is this E O S zero three? E O S zero three. E से it is Earth's observation satellite. Simple, it is Earth's observation satellite. अब आपसे पूछा जा सकता है, ये तो नहीं पूछा जा सकता, आपसे पूछा जा सकता है ये लॉन्च किससे हुई, that is G S L V F ten by किसने की, इसरो ने। इसरो के हेडक्वार्टर्स पता है आपको, तो ये आ सकता है आपसे लॉन्च किससे हुई है, G S L V, that is G S L V क्या होता है, geo stationary satellite launch vehicle. Simple सा क्वेश्चन आ सकता है, ई, ई ओ एस जो है अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है, उसको किससे जो है वो लॉन्च किया गया, सॉरी उसको किया geo stationary satellite launch vehicle F ten से, और कहाँ से, इसरो से किया, इसरो ने किया। लॉन्च ऑफ दिस सैटेलाइट। हाँ अब ये इंपॉर्टेंट, हाँ ये किस लिए है, it is monitoring of Indian land mass को ये मॉनिटर करेगा, अर्थ है तो ऑब्वियस सी बात है Indian land, sorry land mass को करेगा। अच्छा, launch of this satellite fail हो गया किसकी वजह से, ड्यू टू इंजन फेलियर। आपसे पूछा जा सकता है अभी जो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जो है उसका फेलियर हो गया ड्यू टू इंजन फेलियर, वो फेलियर उसका हो गया ड्यू टू इंजन फेलियर, तो वो कौन सा है, that is E O S zero three. और ये कहाँ से किया, श्रीहरिकोटा जो है सतीश भवन सेंटर श्रीहरिकोटा जो आंध्र प्रदेश में है, वहां से इसको ये लॉन्च किया। ये आप इसमें एक एडिशनल पॉइंट और याद रखेंगे। ओके, ये समझ आया। अब उसके बाद हम पढ़ते हैं निर्भय, निर्भय I T C M. निर्भय यानी आत्मनिर्भर, इंडिजीनियसली है ना, निर्भय ऐसा कुछ ये है। अब देखिए I T C M का मतलब क्या है, इंडिजीनियसली टेक्नोलॉजिकल क्रूज मिसाइल। ये इंडिया का पहला इंडिजीनियसली, वही फर्स्ट, फिर फर्स्ट आया indigenously technology cruise missile of medium range. Okay, और इसका जो टर्बोफैन इंजन का नाम आपसे पूछा जा सकता है निर्भय का, that is मानिक। ये क्लियर है? एक मिनट, ये आप देखिए, हाँ ठीक है, इंडिजीनियसली टेक्नोलॉजिकल क्रूज मिसाइल, ये इंडिया का फर्स्ट आपसे पूछा जाएगा, मीडियम रेंज का है ये। और टर्बोफैन इंजन का नाम इसके पूछा जा सकता है निर्भय का, दैट इज मानिक। आपसे पूछा जा सकता है इंडिजीनियसली टेक्नोलॉजिकल क्रूज मिसाइल जो इंडिया का पहला अपना है तो उसका नाम क्या है, उसका नाम निर्भय है। टर्बो टर्बोफैन इंजन कौन सा है, दैट इज मानिक। ठीक, ये चीज हो गई कंप्लीट। इसके बाद हम आगे जो चलते हैं पिंक प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट। देखो जहां पे फीमेल के वेलफेयर की बात आती है वो पूछा ही पूछा जाता है, जो भी वुमेन के रिलेटेड इश्यूज होते हैं उनको एड्रेस करना बहुत इंपॉर्टेंट है और उनको कवर करना बहुत important. That is pink protection project. आपसे सिंपल पूछा जाएगा पिंक प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट जो है वो किस गवर्नमेंट के पुलिस के द्वारा जो है उसको लॉन्च किया गया, that is Kerala police launch this project. ये क्या है, ये प्रोटेक्शन करेगा वुमेन्स को हर एक स्फीयर में, चाहे वो स्पेस है, चाहे वो पर्सनल स्फीयर है, जैसे डॉवरी के इश्यूज होते हैं, डोमेस्टिक वायलेंसेस के इश्यूज होते हैं उनके लिए, या साइबर बुलिंग उनको हो जाती है इस तरह, या कोई भी जो है एक्सप्लॉयटेशन होती है, ये उसको क्या करेगा, फीमेल को प्रोटेक्ट करेगा। देखिए it is for the protection of women in public, private and digital spaces. Aim क्या है, to prevent dowry related issues, cyber bullying, cyber इकट्ठे है, cyber bullying and humiliation in public places. Question क्या आ सकता है, पिंक प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट जो है वो किस पुलिस स्टेट, किस स्टेट के पुलिस के द्वारा कर दी, दैट इज केरला। एंड आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि कौन सा ऐसा प्रोजेक्ट है जो फॉर द वुमेन्स के लिए, ताकि उनको प्रोटेक्शन देने के लिए कौन सा जो है अभी प्रोजेक्ट लॉन्च किया, that is pink protection project, क्योंकि हमारे नेशनल इवेंट्स में आ रहे हैं ना ये चीजें। ओके, गरिमा गृहस, गरिमा गृहस क्या है, ये ए, गरिमा गृहस ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है कि, किसके लिए, आप याद रखें गरिमा गृहस, गृहस से ही आपको पता चलता है कि ये provide safe shelter, to provide safe shelter किन के लिए, which among the following, मतलब ये कहने का मतलब है कि to provide safe shelter to which, for orphans, for elderly peoples, for transgenders या फॉर एडोलेसेंट्स। ठीक है, हम ऐसे आप इसको ऑप्शन तो कुछ भी आ सकता है। तो ये जो गरिमा गृहस है ये सेफ शेल्टर प्रोवाइड करने हैं किसको, फॉर ट्रांसजेंडर्स के लिए। अच्छा, आपको पता है अगस्त का ही अपडेट है कि कौन सी स्टेट फर्स्ट बनी, फिर से मैं बोलती हूँ कौन सी स्टेट फर्स्ट बनी जो ट्रांसजेंडर्स को वन परसेंट रिजर्वेशन देगी ऑल गवर्नमेंट सर्विसेज में, दैट इज, मैं यहां पे लिख लेती हूँ first state to give 1% reservation, reservation to transgenders. Okay, first state to give 1% reservation to uh, transgenders in all government services. ये आ सकता है क्योंकि देखो ट्रांसजेंडर्स का भी इशू जो है बहुत अगस्त में चला। ओके, तो कौन सी स्टेट है, आप क्या देंगे, कर्नाटका। ओके, वो क्या थी गरिमा गृह, ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम थी जो सेफ शेल्टर फॉर ट्रांसजेंडर्स। फिर मैंने आपको कहा फर्स्ट स्टेट जो है जो 1% रिजर्वेशन दे देगी ट्रांसजेंडर्स को इन ऑल गवर्नमेंट, uh, सर्विसेज में, that is your Karnataka government. ठीक, आगे चलते हैं। ओके, अब है भारत नेट प्रोग्राम। सिंपल आपसे पूछा जाएगा क्योंकि यार आपने तो किसी और एग्जाम के लिए इतना डेप्थ में तो नहीं पढ़ा, JKSSB जो पूछता है वही मैं आपको ज्यादातर करवा रही हूँ ताकि मैं आपको क्रक्स बताऊँ। ठीक, तो इस पे आपको क्वेश्चंस तो लिखने नहीं है, राइटिंग नहीं है, आपको तो, अ, ऑप्शन जो है वो चूज करने हैं, तो उस हिसाब से मैंने ये आपका बना दिया है। देखिए Bharat net programme, Bharat net, net से तो पता चला कि इंटरनेट है, it gives internet connectivity to 6 lakh village. Question क्या आ सकता है, भारत नेट प्रोग्राम के द्वारा इंटरनेट कनेक्टिविटी कितने विलेज को प्रोवाइड की जाएगी, दैट इज 6 लैक्स। अब ये पूछा जा सकता है कब तक, दैट इज 2024। दो क्वेश्चंस यहां से निकलते हैं हमारे। ठीक, अब आगे चलते हुए फिट इंडिया मोबाइल ऐप, देखिए फिट इंडिया मोबाइल ऐप, क्योंकि मोबाइल ऐप्स मैंने कहा पूछे जाएंगे। क्रिएट अवेयरनेस टुवर्ड्स फिटनेस, ये क्या है, ये क्रिएट हमें अवेयरनेस करेगा towards fitness. It acts as trainer cum fitness guide. Okay, अब क्या पूछा जाएगा, ये तो सब कुछ हो गए तो ऐसे, अ, चलो पढ़ लिया हमने, बट पूछा क्या जा सकता है, जो फिट इंडिया मोबाइल ऐप है वो किस मिनिस्ट्री के द्वारा जो है वो लॉन्च की गई, that is union ministry of youth and sports के, वो वही अनुराग ठाकुर। और आपसे ये पूछा जाएगा लॉन्च कब हुई, that is twenty ninth of August, जिस टाइम क्या होता है स्पोर्ट्स डे, किस लिए, for the birth remarkation of your, uh, वो जो ध्यानचंद जो है वो आपके हॉकी प्लेयर, उसके द्वारा उस दिन जो है इसको फिट इंडिया मोबाइल ऐप को जो है वो लॉन्च किया। बेसिकली आपको पता है ये फिट इंडिया मोबाइल लॉन्च, आप ऐसे याद रखिए इसको अगर आप याद रखना चाहेंगे, ये बेसिकली सेकंड एनिवर्सरी थी, अ, फिट इंडिया, अ, मोबाइल मूवमेंट जो थी, fit, sorry fit India movement चली थी, अ, उसकी सेकंड एनिवर्सरी थी जो प्राइम मिनिस्टर, अ, नरेंद्र मोदी साहब ने जो है वो लॉन्च की थी, तभी ये जो फिट इंडिया मोबाइल ऐप उसी सेकंड एनिवर्सरी पे लाई गई। ठीक, अब चलिए, अब न्यूज़ इन शॉर्ट हम पढ़ लेते हैं, क्योंकि अपॉइंटमेंट्स तो पूछी जाएगी कौन सा फर्स्ट कौन सा वो, वो चीज हम देख लेते हैं। इसको तो आप आराम से याद कर सकते हैं। देखिए पहला है country's first smog tower, country का पहला, मतलब इंडिया कंट्री का पहला स्मॉग टॉवर कहाँ बना? That is New Delhi. Smog क्या होता है? स्मॉग आपको पता विंटर्स में फॉग हो जाता है, जब फॉग और प्लस स्मोक मिल जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं? स्मॉग। तो कंट्री का पहला फर्स्ट स्मॉग टॉवर कहाँ बन गया? न्यू दिल्ली। फिर आपसे पूछा जाएगा India's highest herbal park, that is कहाँ पे? उत्तराखंड पे बनी। India's largest floating solar plant जो है ना, पीवी सोलर प्लांट है, वो आंध्र प्रदेश में, जिसका नाम क्या है? सिम्हार, सिम्हाद्री। ओके, फिर पूछा जा सकता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा आपका कि यंगेस्ट माउंटेनर बताइए in the world to reach world second highest peak K two. World की first highest peak is Mount Everest. Young, अब ये पूछ रहा है कि यंगेस्ट माउंटेनर बताइए जिसकी एज बहुत कम है, वो वर्ल्ड के रीच, वो पहुँच गए कहाँ पे? Second highest peak K two. K two को दूसरा नाम क्या है? Mount, Mount Godwin Austen. K two का दूसरा नाम है ना माउंट गॉडविन ऑस्टन। क्या पता आपको के टू के बजाय माउंट गॉडविन ऑस्टन दिया होगा कि वो वहाँ पहुँचा, तो आप उसको प्लीज वहाँ पे रिलेट कर देना, ये ये है। तो वो कौन है? That is Shahroz Kashif. ठीक, अब आगे चलते हैं हम, ये आपका थोड़ा सा रहता है। हम्म, अब पूछा जा रहा है आपसे डायरेक्टर ऑफ ज़ूलॉजिकल सर्वे कौन जो है अपॉइंट अभी हुई। देखो ये क्यों इंपॉर्टेंट बना, या मैंने क्यों नहीं कुछ और अपॉइंटमेंट्स दी, मैंने वही इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स दिए जहाँ से पूछा जा सकता है। देखिए ये कौन है? डॉक्टर धीरती बनर्जी, क्योंकि ये फर्स्ट फीमेल डायरेक्टर है इन हंड्रेड इयर्स में जो है ये फर्स्ट फीमेल डायरेक्टर बनी। जब फीमेल की बात, वही चीज जब फीमेल की बात तो पूछा जा सकता है डायरेक्टर ऑफ ज़ूलॉजिकल सर्वे का कौन है? डॉक्टर धीरती बनर्जी। ओके, अब आ जाता है सीजीए। सीजीए चार्ज किसने एज्यूम किया? देखिए एक होता है CAG, that is comptroller audit general, ये है CGA controller general of accounts. ठीक है, ये इस तरीके से, इसको प्लीज वो नहीं करना, ये अलग सीएजी अलग है, सीजीए अलग है। सीजीए चार्ज किसने एज्यूम किया? That is दीपक दास, ये याद रखिए। और एलआईसी का जो है लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन का जो है एमडी, वो कौन है? मिनिक एपी।
फिर आता है एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑफ आरबीआई, ये भी आरबीआई बहुत इंपॉर्टेंट है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ये यहाँ से पूछा जा सकता है। एग्जीक्यूटिव अपॉइंटमेंट्स पूछी ही पूछी जाती है, चाहे वो अपॉइंटमेंट्स आपके वर्ल्ड के प्राइम मिनिस्टर्स की हो, प्रेसिडेंट्स की हो, या नेशनल लेवल पे हो, गवर्नर्स की, ऐसा इस तरह, या सीएम की, या ऐसे जो है बाकी, क्योंकि ये पूछा जाता है। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑफ आरबीआई कौन है? अजय कुमार। ओके, अब चलते हैं लास्ट जो है हमारा रहता है, दैट इज अगस्त के मंथ में कुछ फेस्टिवल्स जो है वो सेलिब्रेट हो गए, ठीक, दैट इज हरेली। हरेली जो है ये फेस्टिवल है अगस्त के मंथ में है, तो तभी ये मैं आपको पढ़ा दूंगी। ओके, हरेली क्या है? ये फार्म फेस्टिवल है छत्तीसगढ़ का। अब ये क्या है छत्तीसगढ़ का, हम थोड़ा सा इसका पढ़ लेते हैं। हरेली जो है फार्म फेस्टिवल इन छत्तीसगढ़, इसमें क्या किया जाता है, जो होली मंथ ऑफ हिंदूज कौन सा रहता है, श्रवाना, जिसको अगस्त मंथ रहता है ना, होली फेस्टिवल हिंदूज का, तो ये इसीलिए हरेली जो है ये कब मनाया जाता है, जब होली फेस्टिवल ऑफ हिंदूज जो अगस्त में होता है। अब इसमें क्या करते हैं, जो फार्मर्स है ना वो वर्शिप करते हैं कैटल्स को और वर्शिप करते हैं वेपन्स को, जो उनके टूल्स होते हैं ना, एग्रीकल्चरल टूल्स जो होते हैं, वो उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर वो एग्रीकल्चर के रिलेटेड होता है, उनकी वो वर्शिप करते हैं। तो और वो क्या बनाते हैं, एक बैम्बू टाइप ना, एक गड्डी जैसे बनाते हैं वो बैम्बू, उस पर वो क्लाइंब करते हैं। तो आपसे सिंपली पूछा जा सकता है कि हरेली जो है वो कहाँ पे है, छत्तीसगढ़ में। अब चलते हैं, ये फॉर्म फेस्टिवल है। अब लास्ट है हमारा वानचुआ। वानचुआ जो है that is festival of Assam. Okay, तो फेस्टिवल ऑफ असम जो है इसमें क्या हो जाता है, असम के लोग क्या करते हैं, जब उनको सरप्लस ग्रेन्स की प्रोडक्शन होती है ना, बहुत ज्यादा ग्रेन्स की प्रोडक्शन होती है, तो ये फेस्टिवल जो है वो कर देते हैं, दैट इज वानचुआ। ओके, अब देखिए मेरा एक याद अभी जस्ट आया कि कोविड जो है ना, कोविड के रिलेटेड अभी जब हमने साइप्रस पूनावाला पढ़ा था, जिनको क्या मिला है, लोकमान्य तिलक अवार्ड। देखिए अब पूछा जा सकता है वैक्सीन उन्हें कोविशील्ड बने, आपसे पूछा जा सकता है फर्स्ट स्टेट बताइए, फर्स्ट स्टेट बताइए जिन्होंने हंड्रेड परसेंट वैक्सीनेटेड हो गए, जिन्होंने हंड्रेड परसेंट वैक्सीनेशन की अगेंस्ट कोविड नाइनटीन, तो वो कौन सी फर्स्ट स्टेट बनी, that is Bhubaneswar.
भुवनेश्वर ओडिशा। ठीक, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और कोविड रिलेटेड तो क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे, जैसे हमने सैगो पढ़ाया, ये लोकमान्य तिलक फर्स्ट जो है, सॉरी हंड्रेड परसेंट वैक्सीनेटेड कौन हो गई। तो देखिए हमारा जो अगस्त मंथ है ना वो ऑलमोस्ट मतलब मैंने क्रक्स जो है आपका वो कंप्लीट करवाया। तो इसके बाद जो नेक्स्ट सीरीज जो है वो हमारी चलेगी अगस्त के बाद क्या है सितंबर। तो हम सितंबर भी जो है इसी तरह जो है वो कंप्लीट करेंगे, क्योंकि देखिए जो मैंने आपको पैरा ओलंपिक अवार्ड या कुछ एक्सरसाइजेज या कुछ बुक्स है ना वो मैंने एक ही में कंप्लीट करवा दिया। हाँ अगर कुछ और रहता है अगस्त में तो वो फिर मैं उधर बुक्स में उसको इंक्लूड और कर दूंगी। तो I hope कि आपको अच्छे से समझ आया। देखो मैंने आपको इसलिए थोड़ा सा डेप्थ हल्का सा पढ़ा देती हूँ वो चीज़, क्योंकि अभी बहुत सारे एग्जाम्स होने वाले हैं। दैट्स इधर आपका JKPSI होना है, Finance अकाउंट असिस्टेंट होना है, फिर Finance का सब इंस्पेक्टर होना। तो करंट जो है ना अब देखो कहीं से भी पूछ सकते हैं, और थोड़ा हमेशा अपना ना वन स्टेप हायर ही होना चाहिए करंट्स के लिए, क्योंकि your one marks will make a huge difference for your selection process. So अच्छे से रहिए, अच्छे से तैयारी अपनी कीजिए, and all the best for your future upcoming exams. Okay, take care.